नमस्कार स्वागत आप सभीका मरुधर बुलेचिन वे मैं धिपिका जांगेड आपके साथ राजसान की चिकित साइस स्वास्त मंत्री डॉक्टर अगुष श्यर्मा ने कहा है कि परदेश कोरोना प्रबंदन के बाद वैक्सिनेशन में भी देशवर में अग्रनी है उन्होंने बताया कि गुरिवार दूपर एक करोड से अधिक दूसरी डोस लगा कर परदेश की 20 परतिशत लक्षित जनसंख्या को वैक्सिनेट किया जा चुका है चिकित्सा मंत्री ने कहा कि कुरोना की संभावी तीसी लहर के आशनका को देखती हुई परदेश के सभी सिशू चिकित्सालियों के आधारबूर धांचे को संदर्ड किया गया है उन्होंने बताया है कि चैनि 332 यसी में ICU बैड के साथ मेडिकल ऑक्सिच्वन की उपलब्दिता सुनुशित की जा रही है उन्होंने ये भी कहा कि अब तक विभिंच किस सालियों में 550 से अधिक अतरिक्त बैड का लोकारपन किया जा चुका है और मेड्स की संख्या में लगातार बडोत्री की जा रही है राजस्तान के बाड में रोटजालो चुले के कई इलाकों में गुरुवार सुबए 11 बच कर 15 मिनच पर भुकम की च्छट के महसूस के गए भुकम की च्छट के महसूस होने के बाड लोग घरों के बाहर निकले रिक्टर इसकेल पर इनकी त्रिवता 4.0 मापी गई भुकम की च्छट के चुले के धोरी मंद्रा सहीत आसपास की ग्रामी निलाकों में महसूस के गए मिलिशानकारी के रुसार धोरी मत्रा कस्पे में लोग अपने रोश्मरा के काम में लगी हुए और इसी दुलान सुबह 11 बच के पंद्रा मिनच पर हलके भुकम की च्छट के महसूस के गए घरोंगे बहान निकले और आसपास के लोगों को भी घरों से रहकर भाहन निकलने की अपेल की ग्रामी निलाकों में भुकम की जटके आने के बाद लोग आपस में चर्चा करने लग गये जैपुर ग्रामिन के नरेना इलाके में 8 साल की मासूम बच्ची का अपरहन कर दुश्कर्म और बाद में हत्या करने के मामले में पुलिस ने सक्रियता दिखाते हुए महजार दिन में आरोपी के खिलाव कोट में चालान पेश कर दिया है पुलिस ने स्वारदात के बाद 15 घंटों के भीतर ही आरोपी और गिरफतार कर लिया चोकि आरोपी अग्यात था इसलिए 600 पुलिस अधिकारी और पुलिस कर्वियों को इसकी तलाश में लगाया गया था पुलिस ने परंपरागत तरीकों का सहारा लिटे हुए लगातार सर्च अभियान चला कर आरोपी सुरेश कुमार को दबोच लिया था जैपुर ग्रामीन पुलिस अधिक्षक शंकरदर्च शर्मा ने बताया है कि 11 अगस्त को नरिकनाग इलाके में 8 साल की एक मासूम का अपरन कर लिया था और आरोपी ने मासूम से रेप कर उसकी हत्या कर दी थी इस वारदात के बाद इस्थानी लोगों ने काफी आक्रोश था पुलिस ने तटपरता बरतते हुए महस पंदरा घंचे के भीतर आरोपी सुरेश को गिरफतार कर लिया हम आपको बता दी कि अतरीक्त पुलिस अदिक्षक धर्मिंदर कुपार यादव के नेत्रोट में SIT का गठन क्या गया डुंगरपोर चुले के चोड़ासे थाना चित्र में बुदुवार देरात एक महिला की उप्चार के दुरान मौत हो गई पत्नी और तिन बच्चो को लेकर पति गाउं के ही एक जोला चाप डॉक्टर के पास महुचा डॉक्टर ने महिला को जिप चड़ाई और तीनों बच्चो को इंजेक्शन लगाया डॉक्टर ने उने घर भेज दिया, रास्ते में महिला की तबियत जादा भी गरने लगी इसे के साथी पती उसे नीजर स्पता लेकर गया जहां उसकी मौत हो गई मामले में महिला की पती ने जोला चाप डॉक्टर पर इलाज में लापरवाही का आरोप लगाते हुए मामला धर्ज करवाया है जोला चाप पांच साल से गाउ में प्रैक्टिस कर रहा था गाउं के लोग इसे माताची वाले डॉक्टर की नाम से जानते हैं अगर इश्वर के पती आस्ता गहरी एवं विश्वा सच्चा हो तथा आप में होसला हो तो आपकी कोई भी शारी कभी कभी भी भाता नहीं बनती है और इसी बात को सही साबित कर रही है सिक्षण अगरी के कच्ची बस्ते निवासी मुन्ना जो दिव्यांग होनी के बावजूत पिछले 20 वर्षों से लगातार चाहे केसे भी परस्तिती हो हर वर्ष कुचामन से राम देवरा ट्राइसाइकल पर यात्रा कर लोग देवता वावा राम देव के दरबार में अपनी हासरी लगा रही है पैरों से दिव्यांग मुन्ना की इस होसले के साथ ही है उनकी बहन मुन्नी देवी चो पुरी यात्रा में ट्राइसाइकल को पीछे से धक्का लगाती है एवं कई लोगों ने उन्हें माला एवं दुपट्टा पहना करता था सफल यात्रा की शुप कामनाई देटे हुए राम देवरा के लिए विदा किया फिलाल के लिए सफ इतना ही और तमाम खबरों में बने रहने के लिए आप चूड़े रहें मरुत्र बुलोचिन के साथ नमस्कार